कि मैं सब्सक्राइब करता हूं कि इस चर्चा को आगे बढ़ना है धन्यवासर शांति हो अभी आज शुटी के बारे में चर्चा किया जा रहा था जब आप इस कोर्स को दिख्षा एप पर लागिन करके कोर्स को पूर्ण करना प्राराम करेंगे तो आपको विस्त्रित जानकारी मिलेगी जैसे कि ICT के अधारना क्या है आज के समय में ये कहा जाता है कि हैर कोई ये कहता है कि मैं ICT का उप्योग करता हूं क्या वास्ताव में ICT का हम उप्योग करते हैं या कब कहेंगे कि हम ICT का उप्योग करते हैं जैसे मानलो हम अपने कक्षा अध्यापन में चलो एक उदाहरन लेते हैं विज्ञान विशय का अध्यापन करते हैं सिक्षन करते हैं उस समय मैं ICT का उप्युग करता हूं मानलो कोई सिख्ष के दावा करता है और वह किसे आय 살아 Indοι का उप्योग कर रह रहा हैं मानलो कोई पाध़का एक चीत्र दिखाया या कम्प्यूटर के माध्यम से हो या स्लाइड के माध्यम से हो एक पादप का उन्होंने चित्र दिखाया और उस चित्र को दिखा करके उसके विभिन भागों के बारे में जानकारी दी सिक्षन किया और वह सिक्षा कहता है कि मैं ICT का उपयोग किया हूँ तो क्या यह सही है कि उन्होंने ICT का उपयोग किया है तो ऐसी बहुत सारे बाते इस कोर्स में आपको मिलेगा और इसका जवाब है कि नहीं वह सिक्षाक ICT का उपयोग नहीं किया है तो कब कहा जाएगा कि वह सिक्षाक ICT का उपयोग करेंगे वह कौन-कौन से बिंदु जिनका उप्योग करने के बाद हम कह सकते हैं कि हम ICT को उप्योग कर रहे हैं तो एक दो तीन मिंदूत यह है कि स्लाइड दिखाने से ही ICT को उप्योग नहीं होता है स्लाइड बनाये बना करके स्लाइड का आदान प्रदान करें के वल दिखा दिये और चल दिये तो नहीं स्लाइड बच्चों के पास जाना चाहिए चाहे किसी भी माध्धम में चाहे वाट्सप गुरूप के माध्धम से जाना चाहिए चाहे मेल के माध्धम से जाना चाहिए चाहिए और उसके बाद हम को मीडिया पीडा सकते हैं और इसके बाद उस स्लाइट का उस पिक्चर का हमारे पास प्रतियूद्टर आना चाहिए प्रतियूद्थ और छे यह यह American Highland को उप्योग करें था प कि आ करेंगे कि हम एक ICT का उपयोग कर रहे हैं तो ऐसी बहुत सी महत्यपूर्ण बाते इस course में हैं आपको वीडियो मिलेगा विडियो के माध्यम से आपको सिखने को मिलेगा और कंटेंड तो है एह है रहता ही है चित्र रहेगा बहुत सारे चीज़ है जो एक सिख्षक को जानना बहुत ही आवस्यक होता है तो इस कोर्ष को गंभीरता पूर्वक कीजिए बहुत सरल है ये कोर्ष और जब एक कोर्ष को करोगे तो आपको अच्छा लगेगा कि ICT क्या होती है और मैं भी ICT को कर सकता हो हर को prata कर सकता है क्योंकि ICT हमारे चारों तरफ है और हमको उप्योक्त करनने नहीं आता है ऐसा हम मान सकते हैंहें हम इस को करेंगे तो हम बिल्कुल सम्रेथ हो जाएंगे ICT के बारे में आपको यह भी मालूम है कि किसी भी कोर्ष को तब पूर्ण माना जाता है जब वह कोर्ष को पूर्ण करने के बार 20 प्रफनों की सिंख्ला में से न्यूम्तम 14 प्रफणों के सही जवाब दे देता है तब वह उस कोछ्र को पूर्ण करना मौना जाता है। यदि कोई सिक्षक 20 प्रफणों में 14 प्रफणों के सही जवाब नहीं किसका सकता है एक महीने की भी तान वे। दूफराबार और तीफराबार अधिक्तम तीन चान से मिलता है ये सब आपको मालूम ही है एक महिना में एक कोर्ष को करने के लिए तीन चान से मिलता है और हरे कोर्ष को करने के लिए तीन से साड़े तीन गंडा तक की समय लगता है तो हमारे पास एक महिना का समय रहता है और और हमको दो कोर्स करना होता है और इन दो को करने के लिए हमारे पास समय ही समय है तो हम आप सब्सक्राइब करेंगे कि बहुत जल्दी इस को कॉर्स को कम्प्लेट करें और कि अब हम इस पुरे कोर्स के अंतिम कोर्स पर चर्चा करेंगी जिसको कोर्स बारा कहते हैं यह है टाय बेस्ट पेड़ा गाजी इवी पी कहते हैं तो आईए खिलावना आधारी सिक्षन के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए सुथिदाज मेंड़ और प्रीजी सिंग मेंड़ आप से चर्चा करेंगे दूर हो रहा है इसाइए अगा अधारा अधिए नमस्कार साथी हूं आपका बहुत-बहुत स्वागत है इस ट्वाइब बेस्ट पेड़ागोजी के इस ओनलाइन सेशन में कि अजब इस बार का एड़ी ट्वेंटी ट्वेंटी कि कहता है कि बच्चे का संपूर्ण विकास हो फिजिकल मेंटल इमोशनल सोसाइटल में तो जब हम इस तरह के अवधाना के साथ चलते हैं तो सबसे पहले दिमाग में आता है कि इन पूरी चीजों का विकास एक बच्चे में हम कैसे कर सकते हैं उसका एक अच्छा समाध्यम है खेल और खिलोने क्योंकि बच्चा जब पैदा होता है तो वो हर उस चीज को खिलोना बना लेता है जिससे वो खेलता है या कुछ एक्टिविटी करता है मतलब हर बच्चा सोभाव से उत्सुक होता है वो कोई भी पाना को लेते हुए हम कक्षा में आएंगे कि बच्चा खिलोने को लेकर विश्चा से कैसे जूड़े और उसके में यह सारे विकास कैसे हो जो हम जो हमारा एनिपी 2020 भी कहता है 21 सदी के कोशल हमें अपने बच्चे में डवलब करना है जैसे एक बच्चे में यह सारे कोशल कैसे डवलब हों क्योंकि बच्चा जब खेलता है तो उसके में जो जो डवलब्मेंट होता है खोज करने की चमता उसको उसमें प्रशन करने की चमता तारकिक चमता वो प्रशन भी करता है काफी कुछ समझने की जानने की कोशिश करता है आप देखेंगे तो जब भी बच्चे के हाथ में कोई चीज आता है उसको तोड मरोड के उसके अंदर जानने की कोशिश करता है आप सौफ्ट वाय भी देंगे तो उसको वो तोड़ के रोड़ के जानने कोशिश करता है कि अंदर क्या भरा है इसके अंदर क्या है वो उसको जानने की कोशिश करता है फिर वो अपने बाबाब से प्रशन भी करता है कि इसमें क्या है किसी में रूई भरा है किसी में सरसों बच्चा अपने प्रेश्णों से जानने की कोशिश करता है क्योंग जिग्यासो सभॉड उसका है यह बचपन से तो इस तरह के जब बच्चे का जो उस्क्ता है उसको जब हम उसी माध्यम से जब विषय को जोडते हैं, तो बच्चा अपने विशय से भी सीख जाता है, अपने विशय को समझता है, और उसके माध्यम से वो अपनी संस्क्रती से जोडता है, अपनी स्थानी भाषा से जोडता है, अपनी स्थानी बोली से जोडता है, ऐसी बहुत सारी चीजें, जो बच्चा खेल खिल में सीखें, जैसे हम कुछ मिट्टी दे सकते हैं, कुछ कागज, कलर कागज दे दीजें, कुछ स्केश पैन दीजें, कुछ पैंसिल पैन दे दीजें और उनको खुला छोड़ दीजें, कि बच्चे अपने मान से सीखें, तो वो बच्चा देखिएगा जो प्रकृतिमी चीज कुछ देखता है, आप देखिए, उसी को खिलोना समझता है, और उसी को आप देखेंगे, तो वो अपने कागज पे रखेगा, बनाएगा, या आप मिट्टी भी देंगे, तो उससे भी वो कुछ-कुछ बनाएगा, चाहे कुत्ता बिल्ली भी बनाएगा, तो आस-पास जो पेड़ें, पादें, पत्तियां हैं, रंगों का घ्यान है, उनकी आकरतियों का घ्यान है, ऐसे आप मैट्स में बहुत सारी चीज़ों को जोड सकते हैं, क्योंकि हम मैट्स वाले हैं, तो शायद इसलिए मैट्स की बाद चाहता कर रहा हैं, कि जब भी बच्चा कुछ सीखत करता है तोर चीज में क्विज्जान थे हैं हर चीज में घर यत हैं तो हम बहुत सारी कविताओं को कहानियों को रोल-Play की माध्यम से ना्टक के माध्यम से रघम से रही है क्व के साथ कर सकते हैं चोटे बच्चों के साथ कर सकते हैं और उनकी शुरुवात मेरे ख्याल में एक blended mode में होने चाहिए कि थोड़ा सा हम इस्थानी भाषा बोली भी लें और थोड़ा सा हम नौर्मल अपनी जो भाषा है उसको लें हिंदी जो नौर्मल बोलते हैं तो इससे बच्चा क्या होगा कि एकदम से वो ऐसा नहीं लेगा कि क समाजिक विज्ञान बुनियाद इस तरफे शायद नहीं है ना स्वाती में तो ऐसे हम बहुत सारी चीजों के साथ खेल खिलौने के माद्यम से हम अपने बच्चों को विशय पढ़ा सकते हैं आगे के सेशन के लिए मैं स्वाती दास मैडम को जो कि मैरे डायट रापुर मे हैं आमंत्रित करना चाहूंगी और उनसे जानना चाहूंगी कि कैसे हम खेल और इस्थानी भाषा और संस्क्रती और विचार को हम अपने खेल के माद्यम से कैसे विक्सित कर सकते हैं अपने बच्चों में अपने बहुत अच्छे से इसको आरम किया और जैसा कि आपने कहा इसके पहले कि मैं सब्चेक्ट में आऊं एक बार मैं अपने शिक्षगणों को यह बताना चाहरी हूं कि यह जो कार्खरम चल रहा है वो निश्था के अंतरगत चल रहा है निश्था मतलब National Initiative for School Heads and Teachers और Holistic Advancement तो School Head और Teachers तोनों के लिए है यह और उनका पूरा Holistic Advancement है तो इसमें कोर्स 12 में आपको क्या सिखने को मिलेगा क्या पढ़ने को मिलेगा और इससे आप बच्चों के लिए क्या कर सकते हैं इस बात की जानकारी आपको यहां पर दी जारी है अब मैं आती हूँ मैं के साथ जहां से मैं ने छोड़ा कि कोर्स 12 जो है कोर्स 12 अपना जो है बुनियादी इस तर के लिए खिलोना आधारित शीक्षन जिसको शॉर्ट में T, B, T कह देते हैं टॉइ बेस पेड़ागोजी तो इस में मुझे एनिपी 2020 में यह पोर्शन सबसे अच्छा लगा कौन सा की टॉइ बेस पेड़ागोजी तो मैं जैसे बात कर रही थी महीं जाती हूँ कि जो कोई छोटा बच्चा रहता है उसके सामने कोई भी चीज आती तो उसको वो खेलन लगता है उससे को खिलोना बना लेता है तो मेरे ऐसा कहते ही मेरे दिमाग में चोटा सा बच्चा आने लगा जिसको अपने इंफेंट्स बोलते हैं या नाजाज शिशू जब वो कुछ महीने का ही होता है या कुछ दिनों का भी होता है मतलब जब वो अपने हाथ पर हिला पाने में सक्षा हो जाता हूं उस एज की बात कर रही हूं दो तीन महीने के बच्चे की तभी भी आप उसके तरफ हांत बढ़ाए या कुछ चीज दीजिए तो तुरंत हांत बढ़ा के उसको खेलने लगता है और कुछ उस समय उसके सिफेकी इंद्री डैवलप हुई रहत और फिर उसके बाद यदि मुँ में वह ले गया किसी चीज को तो बड़ी देर तक उसको चलाता रहता है मुँ में चबाने की कोशिश करता है वह इस समय उसको खोचते रहता है परकते रहता है तो वह चोटा बच्चा वह शिशुवापन ध्यान करें तो बहुत अच्छी जिए निकल की आती है कि मनुश्य की प्रवित्ति कैसी है मैं प्रवित्ति की बात कर रही हूँ मतलब उसकी आदतें कैसी है मनुश्य की क्योंकि यदि किसी को कुछ सिखाना है तो उसकी आदत में शामिल हो जाए तो फिर उसको सीखना और सिखाना नहीं होता सब कुछ अप अपने आप हो जाता है तो मनुश्य की प्रवित्ती यह है कि वो उसके आसपास जो भी है वो सब चीजें वो जानना चाहता है और समझना चाहता है और उसके बाद उसको अपनी हिसाब से चलाना भी चाहता है अपनी हिसाब से ही सारी चीज़ों को करना चाहता है तो इसी का य सारी शिक्षन कि यह दी हम बच्चे को अच्छा इक चीज और अपन ध्यान देंगे कि यह जो कोर्स है यह वन टू-फाइब पढ़ाने वाले हमारे जो सिक्षक साथी करने उनके लिए है तो वन टू-फाइब में जो बच्चे हैं और इसको बन टू-फाइब में कहना कर केजी वन केजी टू-फिर क्लास टू तक जो जा रहा है उसके लिए और थ्री टू-फाइब तो यह पूरे ग्रूप के लिए तीन इस तर के लिए इसको डिजाइन किया गया है तो उन तीनों इस तर पे जो बच्चे होते हैं वह बहुत ज्यादा उम्र वाले नहीं होते यानि वह बहुत बड़े नहीं होते एजवाइस तो उनकी जो एज है उसमें उनका खिलानों के साथ एक भावनात्मक कहना चाहिए संबंद होता है लगाव होता है तो इसी बात का फाइदा शिक्षा विदों ने उठाया है क्या कि बच्चा आरंब से ही सारी चीजों के पामिल कर दिया जाए बस इतनी सी ही परिभाशा है इसकी खिलोना आधारित शिक्षन की शब्द बड़े लगते हैं जब उसके साथ शिक्षन जूर जाता है लेकिन इसमें बहुत जरलता से सारी चीजों को डाला गया है तो इसको अपन देखते हैं यह तो इसकी टॉपिक क पता रहे कि हम क्या करने वाले हैं तो हम थोड़ा अपनी हिसाब से चीजों को च्छाट के नोट डाउं करते हैं तो इसलिए इसका उदेश है सबसे पहले अपन बता देते हैं देखिए आपको स्लाइट में दिख रहा है कि अनुभवात्मक अधिगम के अंग के रूप में पिर दूसरा टी पी यह वही है टॉइबेस पेड़ागोजी उसको जो विकास के तीनों लक्ष हैं उससे करित करने में फिर उसके बाद खिलोने और खेल को शिक्षन की रूप में कैसे विक्सित किया जाए इसको सपोर्ट करने में मतलब कि खेल और खिलोना भी है वो शिक् पर करने के लिए फिर खिलोने और गेम्स और हस्त कोशल्यू सामागरी के साथ यह कठीर शब्दे यह लिखे हुए हैं प्रत्ययों का खाका बनाना वह ऐसा है कि जो सीखने के लर्निंग आउटकम्स है उसके साथ अटैच्मेंट है यह फिर स्वदेशी और भारती पारम पर खिलोनों की भुमी का मतलब जो स्थानी खिलोने हैं उनको आगे पढ़ाने के लिए या कहना चाहिए कि उनके साथ बच्चा पहले से जुड़ा हुआ है तो वहीं से पढ़ाई आरम करने के लिए इसी में था खिलोना आधारी शिक्षन द्वारा सांस्कृतिक संबध्धता अब संस्कृतिक संबध्धता का उद्देश क्यों रखा गया क्योंकि हम चंद खुश नसीब देशों में से हैं जिनकी अपनी बहुत रिच संस्कृतिक परमपरा रही है यह बहुत संब्रिद्ध हमारे संस्कृति रही है उसको और आगे पढ़ाने के लिए फिर एक खिलो डू आई फॉर इट एंड वाई फार योर्सेल्फ मतलब खुद इसे अपने लिए खिलोने बनाना जो सबसे अच्छी चीज रहती है अगर मेरा मन पसंद खिलोना मुझे मिल रहा हो भी मेरा बनाया हुआ तो मैं उससे बहुत ज्यादा तक ज्यादा समय तक खेलना पसंद क करूंगा और उसमें क्या कि वह खिलोने से विशेश लगाव भी रहेगा इसलिए एक बहुत अच्छी चीज है डी आई वाई छेत्र फिर इसके बाद नेक्स्ट तो आप हमशा से जानते हैं कम लागात बीना लागात से इसको बनाना और फिर लास्ट इसका उदेश है तक् के लिए कोर्स चैडियूल हुआ है कोर्स तयार किया गया है कोर्स का मतलब यह है कि इस टॉपिक को समझने में आपको किन-किन बिंदू की जरुवत पड़ेगी वही बिंदू जो होता है ना वह कोर्स की रूप रेखा है तो पहला तो टीबीटी का महत्वा आपको पता चल तलना चाहिए फिर खिलोना धारिषी क्या धारणा से परिशीत होना चाहिए फिर उसके बाद शिक्ष्यान की रूपमे कौन से खिलोने या खेल आप ले सकते हैं वह है स्वदेशी और पारांप्री खिलोणों की क्या-क्या भूमीका हो सकती है फिर सांस्कृतिक मतलब जो उदेश याना वही यहां पर रूपरेखा के रूप में डले हुए हैं इसमें से कुछ भी नया नहीं है आप उसको उसी के साथ अटाइच कर सकते हैं इसको नेक्स्ट अपन चलते हैं इसमें पहला जो इसमें पॉइंट डील हो रहा है वो आ रहा है अपना खेल और खिलोना अधारी शीक्षन का महदव तो महदव पर बेभी एपन पहले बात कर चुकिंद है कि इसका महदव ड्रफि क्या है कि बच्चों को एक अच्छा वातवरन effective मिल जाता है बच्चों को जो घर से खेलते हुए ही रहते हैं इसके पहले शाला आने के पहले तो उनको पढ़ाई से जोड़ने में इसके एक बहुत अच्छा कहना चाहिए पुल बन जाता है ब्रिज बन जाता है पढ़ाई और घर के माहौल के बीच में तो यह है इसका महत्व खेलाधरी शिक्षन का और फिर इसके बाद इस में एक शेक्षिक खिलाने से अभी मैं एक नया शब्द यूज़ कर रही हूं सैक्षिक खिलाना तो यह कोई नया नहीं है कोई भी खिलाना जिससे यदि कुछ शिक्षा मिल जारी है तो वह हो जा रहा है सैक्षिक खिलाना अब सैक्षिक खिलाने में आप सोच सकते हैं कि कि प्रकार की होंगे, अभी मैंने बात किया, वो तीन वर्ष की आयू के बच्चे से लेके, मैंने बात की थी, नो वर्ष तक के आयू के बच्चे के लिए, तो क्या तीन वर्ष का बच्चा वही खिलाने खेलेगा, जो नो वर्ष का बच्चा खेलेगा, या कुछ अलग होगा, तो जी यां इसके answer yes है कि इनके सभी age wise अलग-अलग किसम की खिलोने इसमें रहेंगे यह आपको आपके course में मिल जाएगा कौन-कौन सा इस्तर रहेगा जैसे बुनियादी इस्तर रहेगा फ्रिप्रेटरी इस्तर रहेगा तो बुनियादी इस्तर में भी जो बच्चे दो-ती तीन वर्ष के आ सकते हैं क्योंकि एक वर्ष का अंतर हमेशा रहता है कक्षाओ में तो दो-तीन वर्ष के बच्चे जो हैं वो कौन-कौन से गेम खेल सकते हैं तो उनके लिए तो बिल्कुल फिसल पट्टी हो गया जूला हो गया या सी सौ हो गया इस टाइप का अपन खेल उनके लिए लगा सकते हैं और जो इससे थोड़े बड़े बच्चे हैं या इसी में ही जो थोड़े से और बड़े बच्चे हैं तो उनके लिए जो अपन पारंपरी ग्रूप से गेम खेलते थे ना पोशंपा भई पोशंपा ये वाला या फेको और लपको फिर उनके थोड़े से बड़े बच्चों के लिए तो अब ये कोकिला चपा की क्या है यह मैं बताओं कि ये बच्पन में हम भी खेले हैं इसको लेकिन नाम मुझे बिल्कुल याद नी आ रहा है तो मैं बुक का ही नाम ले रही हूँ तो इसमें क्या है आप भी ज़रूर खेले होंगे क एक round लगा के सब बैठ जाते हैं फिर कोई एक के पास कपड़ाई की ball या कपड़ा रहता है और वो सब के पीट के पिछे गोल-गोल घुमता है फिर किसी एक के पिछे डाल देता है और उसको फिर पहचाना के कि डाल रहा है तो उसको next गोल घुमके ही दार कर उसकी खाली जग इसको ले सकते हैं पिर इंडोर गेम्स में भी जो कार्ड के गेम हैं जिनको अपन ताश की पत्ती बोलते हैं या इसमें ले सकते हैं क्यारम या चाइनिस चेकर इस चेप के कई गेम या जिनको अपन देशी भाशा में पचीसा बोलते हैं या कौडी बोलते हैं जिसको अपन फ गेम अलग-अलग भी होता जैसे एक गेम हम बच्पन में खेलें जिसको पिटूल कहा जाता था तो वह भी और लटू भी ले सकते हैं भारा जिसको हम बोलते थे और एक बिल्कुल इस थानी गेम में गिली टंडा भी आता है गोबर टंडा भी आता है इसमें मेजर्मेंट है ब इसी में आपके कोर्स में कुछ आगे चर्चा की गई है, उसके पहले में बता दूँ कि कौन-कौन से गेम लेंगे, नेक्स्ट लाइड प्लीज, नेक्स्ट, नेक्स्ट लाइड, यहां ये वाली मैं चाहरी थी, कि खिलावनी कैसे होने चाहिए, उसके बिंदुओं को पहले पंध्यान में रख लें, फिर अपना आगे और बात करेंगे, क्या कि भारती संस्कृती और लोकाचार से मेल होना चाहिए, फिर भारती संस्कृती और लोकाचार से मेल का मतलत क्या है, कि भारत इतना समरिद्य देश है कि हर छोटे-छोटी जगा पर उसकी संस्कृती बदल जाती है अब जैसे यदि मैं गुजरात में बनने वाली गुडिया को बस्तर में यूज करूं तो उसको समझ में नहीं आएगा कि ये इतना ऐसे सजे धजे और इतने सारे आभूशन और ये इस तरीके के आभूशन और इस तरीके का ड्रस क्यों पहना हुआ है वो बिल्कुल स पंजाब में अलग होना चाहिए इसी प्रकार हर जगह तो वह जो वहां का लोकल स्थानी जो कल्चर है उससे उसमें क्या होना चाहिए उसका मेल होना चाहिए यहां कि वेशभूशा से मेल खाता हुआ होना चाहिए फिर उसके बाद छेत्र की संस्कृति के बारे में जानने के लिए छेत्र की संस्कृति से जुड़ा होना चाहिए तो इसमें भी वही है जैसे रसोई के बरतानपन ले रहे हैं तो हर जगर रसोई अलग-अलग तरीके से बनती है वतला फॉर एक्जामपल हम ले लें चतिसगड़ के इस अंदर में तो जहां पर जो चीज होती है उसी चीज का भोजन मुख्य रूप से किया जाता है जैसे कि मक्का कहीं पर हो रहा है अपने चतिसगड़ में तो वहां पर मक्के के बने हुए वेंजन इस्थानी भी आएंगे जैसे मक्क मक्के के दानों को उबाल लिया जाता है उसको पीस लिया जाता है या मक्के के दानों को कच्चा कूट लिया जाता है और फिर उसके बाद उससे कुछ पकवान बनाए जाते हैं तो यह बाद दूसरे जगह पे जहां मक्का नहीं होता वहां पर नहीं होगा तो यह इसको छे पीट के पीछे रुमाल लेके दौडने वाली गोल गोल ज़िए हम बिल्कुल छोटे बच्चों के साथ बुनियादी इस तर के बच्चों के साथ यह खेल खेले तो वह गिर सकते हैं अब तो वह दौड नहीं पाएंगे गोल घेरे में दूसरा दौड भी लिए तो गिरने का डर है उनको चोट लगने का डर है तो यह अपन उसको ध्यान में रखेंगे और यदि हम 11 वर्ष के बच्चे को या 9 वर्ष के बच्चे को बोलेंगे कि तुम फिसल पट्टी पर ही फिसलते रहो तो उसके लिए वह उतना अट्रक्टिव नहीं रहेगा उसके लिए उतना अ कि खिलोने में और क्या चीज अपने को मिल सकती है तो उसमें बहु भाशिकता समावेशन और सांस्कृतिक संबधता की बात की जारी है इसमें क्या है कि जो हड़पा और मोहन जोड़ों की खुदाई की गई थी यानि कि 5000 वर्ष पहले भी हमारे भारत में खिलोने का क्या थ क्या है तो मतलग कहने का कि उनके बारे में भी हम बता सकते हैं या उनके जैसे भी हम निर्मान कर सकते जैसे च्छतिस गड़ में एक तेवहार ही है खेल के नम परना जिसको अपन पोला के नम से जानते जिसमें मिट्टी के कुछ खिलोने स्पेशल रूप से बनते बाकि तो कonna रहते हैं मिर्टि का होता है उसको रश्ति से खीचा जाता है ये सिर्फ छत्यसगणर पे होता है जहा तक उमसे पता dasal यह बीप एक तरीकह से नहीं होता फिर उसके मित्टी का ही एक जाता बनाया जाता जाता यह यानि चक्की तो वह भी सिफ 36 के इससे में ही होती है तो यह जो कुछ चीजे हैं और उसमें special खिलोने बंते हैं फिर उसकी बाद गेड़ी चड़ने की बात होती है गेड़ी का निर्वान किया कि पूत्ता है जो नारियल का जो उसका जो घोटकी ऑटका चलते मतलब कर और उसको लेकर छेफित उची गेड़ी भी बनाई जाती है बासकी तो ये क्या है ये हमारी संस्कृती में जुड़ा हुआ है गेड़ी दौर होती है हमारी संस्कृती में है ये कि अलग-अलग साइस की गेड़ी रहती है और उसमें दौर लगाई जाती है ये इस तहार में होता है तो ये मुझे नहीं लग लगती को आगे बढ़ा सकते हैं तो ऐसा चुनाव करना है अपने खिलाने और उसके खेल का इसमें कुछ आगे और चर्चा करते हैं देखिए इसमें अपने भारत के ही अलग-अलग राज्चियों के कुछ खिलानों के बारे में आपके कौर्स में दिया गया है यहां तो मैं चुनीनदा एक दो चीजों की चर्चा कर रही हूँ जैसे यह धिंगली यह वर्ड वहां का है और यह क्या है रूई की गुडिया है यह किसके साथ बनाई जाती इस्पेशली कड़ाई वाले कपड़े देखिए उसमें चित्रों में दीख रहा होगा कि वह गुडिया एक दम कड़ाई वाले कपड़े से सजी हुई है और फिर इसको रूई से या भूसे के बुरादे से भर दिया जाता है कुछ-कुछ कट-पुतली जैसा इसका रूप रहता है तो यह किस देखिए अभी इस खिलोने से क्या-क्या विक्सित हो रहा है स्रिजनात्मता मतलब बच्चा अपना खिलोना खुद बनाएगा तो वो कई तरह के आप्शन में जा सकता है कड़ाई के धागों का रंग कड़ाई का प्रकार अंदर भरी हुई सामागरी तो वो जैसा सोचेगा जैसा विचार करेगा वो वैसा लेगा फिर उसमें संप्रेशन यानि उन खिलोनों से जब बात्चीत करेगा तो उसकी बात्चीत विक्सित होईगी सवस्या सवधान कोशल उसको गुड़िया बनाने में कुछ परिशानी आएगी तो वो अपनी प्रॉब्लम रख सकेगा उसका हल ले सकेगा यानि वो बात करना सिखेगा शुक्ष्म गत्यात्म कोशल यानि कि वो छ प्रिशिकल एक्टिविटी फिर सामाजिक भावनात्म कोशल मतलब वो एक क्यारेक्टर को बना रहा है तो वो उसके साथ वो और जो लगेंगे परिवार के और सदर से तो वो उसका अपना एक कहना चाहिए सो साइटल डेवलप्मेंट उसका होगा और वो समझेगा इसमें रसोई करके शब्द है ये बरतन का सेट है बरतन का सेट हर जगा अलग अलग रहता है लकड़ी का मिट्टी का उसके साथ से इनको किया जाता है फिर इसी में है केलाइडो इसको ये भी पारमपरी ग्रूप से भारत में आरमिक खिलोनों में से एक है फिर इसी के साथ अपने को क्या करना है ऐसे ही कई खिलोने आपके इसमें दिया गया है रिंग सैट पजल और आगी भी और आप अपने मन से भी बना सकते हैं और कुल बना के अपने को क्या बनाना है DIY खेल शेतर का स्रिजन करना है मतलब की do it yourself एक जगा बनानी है जहां पर वो खुद से अपने लिए अपने बनाए हुए खिलोनों को रख सके उसकी कच्छी सामागरी उपलब्द हो बने हुए खिलोनों को लटकाने और सजाने के लिए उसके पास एक जगा हो और उसके बाद बच्चों जब वो खिलोने बन मतलब उसकी फोटो और फिर उसके बाद उसके पास हर चीज को रखने के लिए मतलब शिक्षगर्णों को क्या करना है कक्षा में एक ऐसा कॉर्णर बनाना है जहां चाहे टोकरी में हो चाहे टेबिल में हो या आप एक दरी बिच्छा कर उसके उपर रख सकते हैं और जहां यहां पर उसकी सारी चीजे अलग-अलग उसको रखी हुई जहां से चीजे चाटके उठा सके और उसको फिर काम में ले सके तो उसको सारी भाग में पाटके आप इसको डिजिटल सामागरी जो आपके इसमें ना इसकी वेफसाइट दी हुई है कोर्स में क्या आइटी एफ डिजिटल गेम्स.ncrt.org.in आपके कोर्स में है यहां पर लिखनी रहा है तो आप इसको नोट कर सकते हैं आइटी एफ डिजिटल गेम्स.ncrt.org.in इस पर आप जाके इसको कर सकते हैं फिर इसकी बात इसमें आता है कि सारे खिलोने और गेम्स को सारे खेल और खिलोने को आपको किस में जोड़ना है F.L.N. में जोड़ना है क्योंकि F.L.N. क्या बात करता है कि बच्चों की इस बात में मुख्य रूट से सहायता करना कि वो समिशात्मक और स्रिजनात्मक धंग से सोचें संप्रेशित करें विकासात्पक उप्युक्त पुस्तकों का आनन लें और स्वतंतुत्रा पुर्वक स्वयम को अभिव्यक्त करें और समस्या समधान करें यह जो लाइन में पढ़ रही हो ना यह आपको F.L.N. के उसमें मिल जाएगी सेम यह लाइन तो समिशात्मक और सु उसको अपने एक लाइन बता सके उसके बारे में वही समिशात्मक धंग से सोचना होता है और स्रिजनात्मक धंग से सोचना मतलब यह कि जो चीज उसके सामने आई है उससे वह क्या बना सकता है वह हो गया स्रिजनात्मक धंग से सोचना संप्रेशन करना मतलब वह अपने श कि बुनियादी लख्ष को प्राफट कर लेते तो यह कि लक्ष क्या है कि अपनी आपको वेक्ठ कर लेना तो यह आप इसमें देख सकते हैं फिर नेक्स्ट इसमें स्वीर सुरी पिछलाई वाला लेजिए आकलन वाला हाँ ये कि खिलोना अधारी शिक्षेंग के लिए अब यह आ जाते कि आकलन कैसे करें हमने क्या किया अब तक खिलोना बना लिया उससे पढ़ लिया सब कर लिया लेकिन ये तो समझ आए कि हमने सीखा क्या तो इसके लिए शिक्षगरणों को क्या करना है रुब्रिक्स विक्सित करना है, रुब्रिक्स मतलब step by step जो चीजे बन के आई है, यदि वो सामागरी एकत्र कर लेता है, अपने लिए छाट लेता है, अपने खेल छेतर से, तो उसको किते मार्क्स मिलें चाहिए, यदि वो सामागरी को थोड़ा बहुत जोड लेता है, तब वो किते मार्क्स अचीब कर लिया, यदि वो पूरा जोड लेता है, कुछ खिलोना बना लेता है, तो किते मार्क्स उसमें पालिये, या कौन सा कहने चाहिए, लर्निंग आउटकम कम्प्लीट कर लिया, और उसके बाद, यदि वो खिलोने से पढ़ लेता है, पढ़ा लेता है दूसरे को समझा लेता है तो complete अच्छिव कर लेता है तो वह अवधारना उसके लिए complete हो जाती है तो इसके इस्तर को आपको बना रहा है फिर उसके बाद भाई पेरेंट्स सोचेंगे अभिभावक कि यह कैसे सही कर रहा है कि नहीं कर रहा तो उनको फिर फीडबाक देने के लिए आपको क्या है कुछ वीडियो रिकॉर्ड कर सकते आप या उसकी कुछ फोटोलिग्राफ्स ले सकते हैं जो आप उनको दिखा सकते तो इस प्रकार से हम उसके आखलन की विभी इन चर्णों को क कर सकते हैं ठीक है तो इसको पूरी तरीके से तो बिल्कुल अनिवारियो ही हो जाता है की अभी भाविक और परिवार उसमें शामिल हो क्योंकि जब कुछ बनाएगा और उसके बाद उसके घर के लोग भी उसको देखेंगे और उससे वो भी सीखेंगे तो बच्चे का क्या हो जाता है एक तरीके से दिविजन हो जाता है जो अपन होमबर्ग देते ना बच्चे को रिवाइस करने के लिए दोहराने के लिए तो यदि पालक उसमें शामिल है तो वो उसको और अच्छे से कर सकता और फिर उसके बाद हो सकता है कि बच्चे ने कुछ ऐसा निर्मान किया हो जो से परिवार की संस्कृति से संबंदित हो या उसके समाज विशेच से संबंदित हो तो उसको फिर उसके जो अभी भावक है वो उसको और परसनलाइस्ट कर सकते हैं मतलब उसको और अच्छी तरी के से काम करती है यह उसका उद्देश यह है तो इस प्रकार अभी भावत भी उससे चुड़ जाए तो फिर वो क्या हो जाता है खिलोना अधारिक फिर उसके बाद विकासात्मक उद्देश यह तीन जो पहले वरम है थैंक यू थैंक यू मैंदम आपने भी टाय बेफ पेड़ा गाजी पर कोर्स में क्या-क्या बाते हैं उनकर विश्चित ज्यानकारिय दिये अब इसके बाद पुरे शिच्छक साथी इस कोर्स को आसानी से कर सकेंगे उनको को करने के लिए सुधा होगी और इस को करने के ल कार्क्राओं की लिए कोर्स जैसे निष्ठा 3.0 प्रारम हुआ दो महत्त्व पूर्ण बाते ही जिसमें से पहला है एक टेक्निकल जो कार्य होते हैं टेक्निकल कार्य में क्या-क्या बाते आती हैं कैसे उनकीस उनका समधान होता है यह सारे जानकारी देने के लिए हमारे SCRT से जो इस पुरे कार करम को टेकनिकल सपोर्ट दिये हैं, पुरे कोर्स को लांच किये हैं, और वो किसर से काम किये हैं, हम तंबोली जी है, फिलतोस तंबोली जी, हम तंबोली जी से आगरा करते हैं, कि वो आज इस पुरे कोर्स के समाप्ति के समय पुरे टेक्निकल जानकारिया आपके सामने प्रस्तूर करेंगे तर्णियवाद सर्थ हमारे बहुत दिनों बाद आप से मुखातिक हो रहा हूँ है हमारे निस्था सेकेंडरी 2.0 में जो हमारा रिजिस्ट्रेशन है और पोर्स कंप्लीशन है वह लगभग 90 पसेंट के असपास है लेकिन पहले साल में जो आपनी किया था निस्था 1.0 तो एक लाग 32 जार टीचर में से बाकी सारे लोगों को बताईए कि ये कोर्स करना निवार्य है और आपका मॉनिटरिंग भी हो रही है तो वो आपके जो परफॉमेंस है उसके साथ लिंक होगा और जो जो कोर्स नहीं कर रहे हैं उनके विरुद्ध कारवाही भी होगी तो अभी ये लास्क मौका है है गyaniर ओर्फॉमेलाश्य कोर्स का तो आपसे निवदन है की जो लोग नहीं कर पा रहे हैं उनको बुलए कि सारे के सारे ग्यारा और बारा के जो छूर गया होगा उनके लिए नेक्स समझ में हो सकता है भारज सरकार से इनमती लेकर हम दोबारह खोलेंगे पूरे 1-1 बारा तक का कोर्स और आप में जैसा कि आप करते आईए हैं पिछले साल भी आपने अठारा कोर्स किया था इस बार भी बारा कोर्स कंप्लीट हो गया है तो सर्चिंग के लिए ज्यादा बताने के ज़रुत नहीं है आप अप्लिकेशन दिक्षा आप में जाएंगे और आपका सीजी अंडर्सकोर एफले अंडर्सकोर जो कोर्स नमबर जीरो ग्यारा और बारा कोलेंगे तो खुल जाएगा और वहां से कंप्लीट होता है कोर्स करने से कोर्स करने के लिए आपका देखे आप अभ्यस्त हो गया है तो बहुत अच्छे से इदिक टाइम देंगे तीन-च तो वह ध्यान रखिएगा और जितने सारे दोस्त आपके नहीं कर रहे हैं या किसी कारेंट से भी छूड़ गया है उनको बूले कि इस वाले कोर्स को हर हालत में कम्प्लीट करें अभी पिसले महिने सची महदय का कलेटरों को पत्र भी किया है और वो भी आप मॉनिटर करना स् नहीं आ पाता है भारत सरकार से बात हो रही है कि वो सारा डेटा हमें दे दें तो यदि डेटा एक बार आ जाएगा तो ट्रेस हो जाएगा exactly कि किसने किया और किसने नहीं किया तो मेरा क्यवाली की निवदन है कि कोर्स तो करिए सारे कोर्स अच्छे हैं और हम ट्राकिंग क करेंगे कि वो उनके थ्रूफ से आप हमें कंट्राइट कर सकते हैं जो आपके जो गुरुप चलते हैं अलग-अलग सिख्षकों के गुरुप बने हुए हैं वहां भी अपने स्मस्यां पोस्ट करेंगे तो ही हम उसको सौल कर लेंगे थैंक्यों साहू सर्ट कुसातियों अपसे एक बार पुना मैं अग्रह करता हूं अन्रोद करता हूं कि हमारे राज्य के कच्छा एक से पांच तक कच्छाओं में पढ़ाने वाले समस्त सिख्षक और प्रधान पाठा की कोर्स करें क्योंकि यह जो कोर्स है भारत के पुरे राज्य में एक साथ चल रहा है और भारत सरकार पुरे राज्य का मानिटरिंग कर रहा है इस कोर्स को नहीं करने से बहुं सारे नुकसान होंगे सबसे ज्यादा नुकसान एक सिख्षक का होगा जो इस कोर्षो को नहीं करेगा तो उसकी समता समर्धर नहीं हो सकेगी इसके कारण वह बच्चे को जैसा अध्यापन करना चाहे जो गाइडलाइन मिलेगा उसके अनुप अध्यापन नहीं करेगा तो हमारे राज्य के बच्चों का नुक्सान होगा तीसरा हमारे राज्य का नु यह सीधी तरह से हमारा नुक्सान दिखाई दे रहा है तो आप सभी से अन्रोध है अपने दोस्तों को बताइए सभी को बताइए और इस कोर्ष को करें इस माहा मार्च माहा में कोर्ष 11 और 12 को सब्सक्राइब सिक्षक यदि पूर्ण कर लेते हैं तो आगामी माहा में जब हम फिर से कोर्ष को रियोपन करेंगे भारत सरकार के अन्मती से तो उस समय वो सभी सिक्षक बागी कोर्ष को कर सकेंगे जिससे हमारे राज्य का प्रदर्शन बेहतर होगा अन्य राज्यों की तुल्णा में हम अच्छे पोजिशन में रहेंगे यह मैं आप से अन्रोध करना चाहूँगा तो धन्यवाद जय ही नोहर कोली जी का सवाल था क्या कोई 14 प्रस्न का उत्तर नहीं दे पाता है तो क्या उस कोर्ष को फिर से कर सकता है देखे जा 14 प्रस्न का आंसर नहीं दे पाता है तो वो तीन बार मिलता है तीन चांस मिलेगा तीनों चांस में दी 14 नंब अगले बार कर सकता है नेक्स्ट एर कर सकता है अगले के तुझे कर सकता है ओके थैंक यू